नमस्ते दोस्तों, कैसे हो आप? जो पिछला वीडियो था वो Amer का था। अभी हम जा रहे हैं Amer से Jaigarh और ऊपर का व्यू देखते हैं और कुछ Jaigarh का भी। बहुत ही शानदार गढ़ है Jaigarh. जब Jaigarh पहुंचेंगे तो ऊपर से आपको कुछ व्यू दिखाऊंगा Amer के। लाजवाब व्यू है वहाँ से। कभी भी आप Amer घूमने के लिए आएँ तो Jaigarh ज़रूर जाएं। और फिर भी अगर आपके पास टाइम बच जाता है तो आप एक बार नाहरगढ़ भी जाएं। नाहरगढ़ का सनसेट है वो देखने लायक है और वहाँ से सिटी का बहुत ही शानदार एक व्यू आता है। चारों तरफ आपको शहर ही शहर दिखेगा और बहुत ही ऊंची पहाड़ी है Jaigarh की और नाहरगढ़ की। नाहरगढ़ बिल्कुल सिटी की तरफ जो पहाड़ी घूमती है उसकी टॉप पे बना हुआ है। तो आप जब भी जाएं और जब भी जयपुर आएँ विजिट करने के लिए तो कम से कम तीन दिन का नहीं तो दो दिन का वक्त ज़रूर लें। अब हम जा रहे हैं Jaigarh की तरफ और Jaigarh में विश्व की सबसे बड़ी तोप है जो एक ही बार चली थी, वो भी ट्रायल के तौर पे चलाई गई थी। बहुत ही बड़ी तोप है ये, विश्व की बड़ी तोप है, एक बार ज़रूर देखें। और जब भी Jaigarh जाएं तो रास्ते में एक बार आप सेल्फी पॉइंट पे रुकें, वहाँ से आप कुछ फ़ोटोएँ निकालें क्योंकि वहाँ से बहुत ही अच्छा व्यू आता है jal mehal का। तो एक बार ज़रूर वहाँ पे रुकें। आगे चलते हैं और आपको दिखाते हैं कि Jaigarh के ऊपर से ये देखिए शानदार व्यू है Amer पैलेस। बहुत ही अद्भुत नज़ारा है ये, लेकिन Jaigarh जाना पड़ेगा इसके लिए आपको। और Jaigarh जब भी जाओगे ऊपर से आप इसको देखोगे तो दिल मोह लेता है, आपका मन नहीं करता कि आप जल्दी से आएँ। और Jaigarh Amer के पीछे की जो पहाड़ी है यहाँ पे बहुत ही बड़ा ये तालाब बना हुआ है। जब बारिश का पानी आता है तो यहाँ पे इकट्ठा हो जाता है ताकि Amer में वो पानी ना जाए। धीरे धीरे उस पानी को छोड़ते हैं। फरवरी के महीने में सबसे अच्छा टाइम होता है यहाँ पे विजिट करने का। जनवरी भी अच्छा है लेकिन जनवरी में थोड़ी ठंड ज़्यादा रहती है। और जब भी आएँ पूरे जयपुर भ्रमण करना है तो तीन दिन ज़रूर लेके चलें क्योंकि यहाँ पर अठारह पॉइंट है जो कि एक से बढ़कर एक पॉइंट है। नाहरगढ़ ज़रूर जाएं शाम की टाइम सनसेट याद रखना।
ये भी बताना अगला वीडियो कहाँ का बनाएं, क्योंकि हम तो घुमक्कड़ हैं, इधर उधर घूमते रहते हैं। तो जहाँ का भी वीडियो बनाना हो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं, हम वहाँ का वीडियो ज़रूर बनाएंगे। और आप देखिए ऊपर से नज़ारे ये Amer के, बहुत ही शानदार महल है ये, देखने लायक महल है। आपको कोई भी जानकारी चाहिए तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर मैसेज भी कर सकते हैं। और आपका बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए।